Assalamu alaikum welcome to student tube आज की से लेक्टर में चेप्टर नंबर 3 आइकॉम पार्ट 1 बिजनेस मैथ बुख है शाहिद जमाल की चेप्टर है इंटरस्ट एंड अनुविटीज तो यहां पर हमाँ पास है कुछिन नंबर 3.11 अब यहां पर रेट बताना है कि कितने रेट पे 24,000 जो है वो हो जाएंगे हमाँ पस 25,920 चार सालों में तो हम यहां पर देखें तो हमें क्या-क्या दिया हुआ है हमें यहां पर दीविए सबसे पहले तो पी यानि कि प्रिंसिपल अमाउन 24,000 इसके बात दिया हुआ है अब यह जो 25,920 है यह आए नहीं है ठीक है आई होता तो इंटरस्ट कम अमाउंट होती है और यहां पर तो साफ कुछिन में कहा है कि 24,000 से हो जाएं 25,000 that means कि इस अमाउंट के अंदर 24,000 भी है और इंटरस्ट की अमाउंट भी शामिल है तो यह है हमारा ए ठीक है एका फॉ 25,920 और आर हमें फाइंड करना है तो पहले हम एक फॉर्मुला अगर देखें तो होता है प्लस आई तो हमें आई फाइंड करना है तो आई इधर रह जाएगा और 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 पी उधर चला जाएगा यानि ए माइनस पी तो आई इस इकल टू क्या हो गया 25,920 माइनस 24,000 तो आ आई क्या आगया हमारे पास 1920 ठीक है अब हमने simple formula लगाना है आई का i is equal to p and r तो आया है 1920 is equal to p p क्या है हमारे पास 24,000 multiply by n 4 years multiply by r ठीक है so 24,000 को 4 से multiply करेंगे तो आई का 96,000 और ये 1920 और so यहाँ पर 1920 divided by 96,000 तो आगया हमारे पास 0.02 multiply by 100 किया तो हमारे पास आया 2% ठीक है so और हमारे पास क्या आया 2% अब है 3.12 इन वाट ताइम will रूपीज 3,200 amount रूपीज 5,600 at 5% simple interest तो सेम है यहाँ पर हमें principal amount दी भी है 3,200 a दिया हुआ है 5,600 rate दिया हुआ है 5% और n हमें find करना है तो सबसे पहले तो हम I find करेंगे तो I find करने के लिए हमने जैसे कि अभी formula को drive किया I is equal to A minus P so A है 5,600 minus 3,200 तो यह हो गए 2,400 ठीक है 5 divided by 100 यानिके 0.05 तो इन दोनों को multiply किया तो आया 160 N और 2400 तो यहां पर N इधर चला गया 2400 के साथ 160 डिवाइड होगा तो यह हो जाएगा 15 ठीक है तो यह थे आज के दो questions I hope कि आपको अच्छे समझ आ गए होंगे मजीद exercises and questions के लिए channel को करें subscribe और साथ ही अपने classmate and friends से share भी जरूर करें मिलते हैं next video में तब तक के लिए Allah आफ़ेज